गिफ्ट अनुग्रह से मिल जाएगा, उसे यूज करने से आत्मा को तो भरना होगा। लेकिन जो अन्य भाषा बोलता है वो अपनी आत्मिक उन्नति करता है, लेकिन अन्य भाषा बोलने वाला ये भी कोशिश करे कि वो भविष्यवाणी करे, इसका मतलब वो अपनी आत्मिक उन्नति करके अन्य भाषा में जा जाके भविष्यवाणी का भी मांगे। आज विश्वासियों ने बस एक ही लिमिट है, उनको लगता है अन्य भाषा विश्वासियों के लिए, भविष्यवाणी, प्रचार, हीलिंग पास्टर के लिए। सच बात है, यहीं पर रुक जाते हैं बिलीवर। पर आज पवित्र आत्मा ने यह भेद प्रकट किया कि मैं अंत के दिनों में अपना आत्मा बच्चों, बूढ़ों, बुजुर्गों, झूठ सब पर उंडेलना चाहता हूं। आप में से लोग खुदा उपयोग करना चाहता है, कलीसिया को उपयोग करना। हो सकता है आज आप कैमरा चला रहे हो, कल एक पास्टर हो। हो सकता है आज आप कोई साज बजा रहे हैं, कल आप देशों विदेशों में जाके सुसमाचारों को प्रचार करें और बड़ी प्रार्थना सभा करें। हो सकता है कि कल आप भविष्यवाणियां करें। हो सकता है कि लोग आपसे पूछने आए, जिस तरह दानियल के पास जाते थे, एलिया के पास जाते थे, एलीशा के पास जाते थे, यशायाह के पास जाते थे, इज़कीएल के पास जाते थे। समझ पा रहे हैं? आपको नॉर्मल नहीं रहना। प्रेरितों के काम में कलीसिया जो बार बार इकट्ठी होती थी, बार बार इकट्ठे होने के कारण उनके अंदर एक विश्वास बहुत बढ़ गया था। बार बार इकट्ठे होकर संगति करने के कारण उनकी सामर्थ्य बहुत बढ़ चुकी थी, उनके अंदर विश्वास बहुत बढ़ चुका था। विश्वास इतना बढ़ चुका था कि पतरस की परछाई पड़ने पर ही वो चंगे हो जाएंगे, ऐसा विश्वास उनके अंदर आया। तो पतरस ने नहीं कहा तो ऐसे लाइनें लगा के रखना, वो कलीसिया के अंदर, लोगों के अंदर ये विश्वास आ गया। अनॉइंटिंग पर फेथ आया, उसने अनॉइंटिंग को समझा। क्यों क्यों इकट्ठे होने के द्वारा उनके अंदर विश्वास और वो आत्मा से परिपूर्ण होते गए। दूसरा कुरिन्थिया उसकी तीन की चार से लेकर छह तक, हम मसीह के द्वारा परमेश्वर पर ऐसा ही भरोसा रखते हैं। सबसे पहले आपको देखना है कि आप कैसा भरोसा रखते हैं। कहता हम मसीह के द्वारा परमेश्वर पर ऐसा ही भरोसा रखते हैं, ये नहीं कि हम अपने आप से इस योग्य हैं कि हम अपनी ओर से किसी बात का विचार करें, पर हमारी योग्यता परमेश्वर की ओर से। कि ये नहीं कि हम अपने आप से इस योग्य हैं। आप अपने आप से किसी बात के योग्य नहीं हैं, आप अपने आप से किसी भी बात के योग्य नहीं हैं। वो मानते, कहते हैं ये नहीं कि हम अपने आप से किसी बात के योग्य हैं। कई बार आपको लगता है आपकी आत्मिक क्रियाएं, आपके समर्पण, आपके बहुत सारे क्रियाएं, बहुत जो आप करना चाहते हैं, कहता है वो उसके कारण हम योग्य नहीं बनते। ये नहीं कि हम अपने आप से किसी योग्य हैं। आपको समझना है कि परमेश्वर के बिना मैं कुछ भी नहीं, अपने आप से मैं किसी योग्य नहीं हूं, मैं किसी काम का नहीं हूं। आपको पूरी रीति से पवित्र आत्मा पर निर्भर होकर चलना, ऐसा आपको अपना आत्मिक स्टैंडर्ड रखना है, सोच रखनी कि मैं पूरी तरह से पवित्र आत्मा पर निर्भर हूं। अपने आप से आप किसी बात के योग्य नहीं, आप खाली हैं, आप कुछ नहीं उपयोग हो सकते, कुछ नहीं कर सकते अपने आप में। तो इसीलिए आपको ये समझना है, तो अगर अपने आप में आप किसी बात के योग्य नहीं, तो आपकी योग्यता आपको किससे मिलती है? परमेश्वर से। परमेश्वर से क्या करना है? रिलेशनशिप रखना है, रिश्ता रखना है, क्योंकि परमेश्वर ही है जो आपको अनुग्रह देता है। सब प्रकार का वरदान हो, सामर्थ हो, अनुग्रह हो, आशीष हो, ब्लेसिंग हो, कि अपनी ओर से किसी बात का विचार कर सके। हम अपनी ओर से कहते हैं किसी बात का विचार नहीं कर सकते, पर हमारी योग्यता परमेश्वर की ओर से है। बोले हमारी योग्यता परमेश्वर की ओर से है, हमारी योग्यता परमेश्वर की ओर से है। तो क्यों हमें लगातार इकट्ठे होना है चर्च में? क्यों दूर दूर से आप भारत से आते हैं, कोई प्लेन में आया, कोई ट्रेन में आया, कोई दो दिन तक का सफर करके आता है, कोई कैसा भी समय निकाल के आता है। क्यों? क्योंकि हमारी योग्यता परमेश्वर की ओर से है। हमें अप, हम अपने बाग बाग कर, अपने तरीकों से, तौर तरीकों से, अपने जुक्तियों से, अपनी कल्पनाओं से, अपनी तरीके से, अपना जोर लगा के हम कुछ नहीं कर सकते। तो इसीलिए योग्यता कौन देता है? तो हमारी योग्यता क्या है? परमेश्वर। परमेश्वर ही हमें जो सेवा के योग्य बनाता है। परमेश्वर ही है जो हमें एक आशीष व्यक्ति के रूप में योग्य बनाता है। कई लोग आज बहुत ब्लेस हुए इस सेवकाई के साथ होकर, वो कहते हैं हम इस योग्य नहीं थे, परमेश्वर के अनुग्रह से हुआ। अगर हम अपनी मेहनत करते, पढ़ाइयां करते, लिखाइयां करते, कुछ करते, अपना पैसा यूज कर लेते, हम यहां नहीं पहुंच पाते। यहां खुदा ने हमें पहुंचा दिया है। हालेलुया। ऐसे ही मिनिस्ट्री है कि आप वहां पहुंचते हैं जब खुदा आप पर अनुग्रह करता है, जहां आप सोच भी नहीं सकते, परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा, क्योंकि परमेश्वर आपको योग्यता देता है। जिसने हमें नई वाचा के सेवक होने के योग्य भी किया, नई वाचा के यहां पर सेवक होने के लिए योग्य किया गया। तो कई लोग सेवा करना चाहते हैं, यूथ उठना चाहते हैं, सेवा में आना चाहते हैं, और सब इच्छा रखो सेवा में, प्रभु की सेवा करने की। उसके लिए भूख दिखाओ, बढ़ो उसकी ओर। अगर उसने उपयोग करना है वो आपको कर लेगा, खुद ब खुद निकाल देगा। पर आप अगर खुद इनकार करते जाओगे, आप अपना समय वेस्ट करते जाओगे। शब्द के सेवक नहीं, पर आत्मा के सेवक। सेवा के योग्य कहता है उसने किया हमें। शब्द के सेवक नहीं, आत्मा के सेवक, क्योंकि शब्द मारता है, आत्मा जिलाता है। हमें आत्मा के सेवक बनना है, कहता है। इसीलिए हमें आत्मिक उन्नति के लिए लगातार आना है। जिस दिन आपने सीखना बंद कर दिया, आपकी ग्रोथ खत्म हो जाती है। ये नोट कर लेना, ये प्रैक्टिकल आपने सीखा होगा अपने जीवन में। जिस दिन आपने अटेंड करना, रिसीव करना, आराधना ज्वाइन करना, वचन सुनना, ले हैंड रिसीव करना, एक आत्मिक उपस्थिति में आना, अभिषेक के नीचे आना, फास्टिंग के नीचे आना, शामिल होना, जिस दिन आपने सीखना और ये करना छोड़ दिया, आपकी ग्रोथ रुक जाती है। इसीलिए आपको इसे करते रहना और आत्मा के सेवक बनना है। वो कौन? परमेश्वर बनाता है, उसका आत्मा बनाता है, क्योंकि आत्मा ही जिलाता है। तो आत्मा की वाचा और वह भी तेजोमय क्यों ना होगी, तो आत्मा की वाचा भी तेजोमय क्यों ना होगी? कि आत्मा की जो वाचा है, अगर हम आत्मा के वो उससे भी ज्यादा पावरफुल क्यों ना होगी, जैसे वचन ने बाइबल में पुराने नियम में किया कार्य, परंतु जब कभी उसका हृदय प्रभु की ओर फिरेगा तब वह पर्दा उठ जाएगा। लोगों की लाइफ में एक पर्दा रहता है, आप कई चीजों से अनजान रहते हैं। जैसे ही पवित्र आत्मा आप से आप परिपूर्ण होते हैं, वो पर्दा उठ जाता है। आप बहुत सारी चीजों को जान लेते हैं जो आपके आसपास हो रही होती है, आप उन्हें परख लेते हैं, आप उसे जान लेते हैं और आप उसके अनुसार बढ़ना शुरू हो जाते हैं। जब पवित्र आत्मा के साथ आपका एनकाउंटर होता है तो वो पर्दा उठता है, आपकी समझ खुलती है, आपकी आत्मिक आंखें खुलती है, आपकी बुद्धि खुलती है, आपको समझ आता मैं क्या कर रहा था और मुझे क्या करना था, मैं किसके लिए चुना गया था, मुझे क्या करना है, आपकी समझ खुलती है। प्रभु तो आत्मा है, जहां कहीं उसका आत्मा है वहां स्वतंत्रता है। तो प्रभु आत्मा है, तो हमें आत्मा के करीब आना है, आत्मा से भरना है, आत्मा से परिपूर्ण होना है, क्योंकि जहां कहीं उसका आत्मा है वहां स्वतंत्रता है, वहां आजादी है, वहां छुटकारा है। हालेलुया। परंतु जब हम सबके उगाड़े चेहरे से प्रभु का प्रताप इस प्रकार प्रकट होता है जिस प्रकार दर्पण में, तो प्रभु के द्वारा जो आत्मा है हम उसके तेजस्वी रूप में अंश अंश करके बदलते जाते हैं। जैसे आप पवित्र आत्मा के साथ ऐसी सभा में संगति करते हैं, आप उसके साथ अंश अंश करके तेजस्वी उसके रूप में, परमेश्वर के रूप में तब्दील होते जाते हैं, उसकी सामर्थ्य के अनुसार उसके साथ बढ़ते रहते हैं, क्योंकि लिखा है जो प्रभु की संगति में रहता है उसके साथ एक आत्मा हो जाता है। आराधना ही के द्वारा आप प्रभु से संगति कर पाते हैं। इसलिए ऐसी सभा में कि आप अधिक से अधिक आराधना में आपको ले, ले जाया जा सके। केवल मीटिंग को एक समय के पूरी खत्म होकर मीटिंग जाने वाले, आप फास्टिंग के साथ आए, आप फास्टिंग का बलिदान दे के आए, आप बीज का बलिदान बो के आ रहे हैं, आप अपने आप को आराधना में जल्दी आके, और शुरुआत से ही आप आराधना में जब आप आनंदित होते, क्योंकि मन के जलने से हड्डियां जल जाती हैं, जब आपका मन आनंदित होता है तो पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से आप परिपूर्ण होते हैं। इसका स्तुति आराधना में आपका मन को आनंदित होना बहुत जरूरी है। अपनी स्पिरिट को खोलना, जैसे पिछले प्रीच में आपने सीखा था, कई लोग बंधी हुई आत्मा से ऐसे आराधना करते हैं और आनंद के साथ आराधना नहीं कर पाते, अपनी स्पिरिट को खोल नहीं पाते। तो अपनी स्पिरिट को खोलना, जैसे ही आपका हृदय खुलता है आप आनंदित हो गए, कहते हैं हाँ ना, प्रभु की हजूरी में आनंदित आ गए। फिर आप शांत होकर आराधना करते हैं, बस आप केवल शांत होकर आराधना करते हैं, गीतों को भजनों को सोच सोच के बोलते हैं और अपनी इच्छा को अपने लफ्जों को बयान करते हैं आराधना के द्वारा आप क्या चाहते हैं, तो परमेश्वर आपकी लाइफ में कार्य करते हैं। तो आपको अंश अंश करके बदलते जाना है परमेश्वर के रूप में। परंतु हमारे पास वह धन मिट्टी के बर्तनों में रखा है कि वह असीम सामर्थ हमारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर की ओर से ठहरे। परंतु जो हमारे लिए जो, जो धन कहता है रखा है, जो सामर्थ, जो पवित्र आत्मा की सामर्थ के बारे में ये बात कर रहा है, कहता है असीम सामर्थ हमारी ओर से नहीं परमेश्वर की ओर से ठहरे। तो पवित्र आत्मा की सामर्थ आप अपनी ओर से नहीं परमेश्वर की ओर से ग्रहण करते हैं। वरदान आप, आप परमेश्वर की दया से परमेश्वर की ओर से उसे ग्रहण करते हैं। जैसे आप उसे मांगे परमेश्वर आपको देता है, पर क्या आप उसे मांगने पर, हालेलुया। एक दिन जब हम सेवकाई को हमने जब पहली बार वरदानों को प्राप्त किया था, अकेले अकेले वरदान उतरने लगे, अन्य भाषा का, हीलिंग का, भविष्यवाणी का, आत्मा की परख का, बुद्धि का, समझ का, प्रीच का, टीचिंग का, धीरे धीरे जब वो गिफ्ट उतरे थे, उससे पहले जब मैं इकट्ठे होकर हम प्रार्थना कर रहे थे, मैंने कहा मैंने एक दर्शन देखा, परमेश्वर ऐसे ऐसे परमेश्वर का नूर आया और वो ऐसे लोगों को गिफ्ट बांट रहा है, गिफ्ट बांट रहा है।
तो गिफ्ट बांट रहा है वो, जैसे चमकीले गिफ्ट होते हैं ऐसे वो गिफ्ट बांट रहा है। तो बाद में आत्मा में मैंने उसे समझा, मैंने कहा परमेश्वर हमारे बीच में वरदानों को बांटने जा रहा है। परमेश्वर कहता है जो इसे पाना चाहेगा, भूख रखेगा, मैं उसके जीवन में उतारता जाऊंगा। मैंने अपने झुंड में बोला और झुंड में बहुत सारे लोग वरदान के लिए भूखे हो गए। सचमुच उन्होंने पाया भी और उपयोग भी किए गए, पर कुछ उनमें से आगे मेंटरशिप में नहीं थे, अगुवाई में नहीं थे, और कुछ लोग अपने स्थान को खो बैठे और रुक गए आगे बढ़ने से। हालेलुया। परमेश्वर जो इच्छा है कि ये है, आप नॉर्मल एक परिवार का घराना है, मैं आपको पर्सनली ये कह रहा हूं आज कि तुम वरदानों को मांगो। आप कहते ले मैं तो, मेरी तो रसौली नहीं जा रही, मेरे तो दस साल से बेबी नहीं हो रहा है, मेरा तो मुंडा नशे में, मैं तो जी बड़ा पापी है, मैं नशा नहीं छोड़ पाया अभी तक। आप कहते वरदानों को खोजो, वरदानों की भूख आएगी, नशा खुद ब खुद तुम छोड़ दोगे <laughs> तो पाप छोड़ना इजी हो जाएगा। तो वो कोई मायने नहीं करता तुम कैसे हो, किस घराने से आते हो, कैसे हो, दुष्टात्मा से जकड़े हो, बस मुझे वरदान चाहिए। कलीसिया गिफ्ट में बढ़े, परमेश्वर की ये इच्छा प्रकट हुई। तो इसीलिए ये बताना अभी भी हम जरूरी समझ रहे हैं कि कलीसिया वरदानों से भरी जाए। केवल चर्च के कुछ नियुक्त लोग ही वरदानों से भरी सेवा ना करें। वरदान सबके लिए है, वरदान हर एक बिलीवर के लिए। तो आपको वो वरदान मांगने रोजे रखो। आप क्यों रख रहे हैं? बस आपका वो मकसद नहीं, मैं रोजे रख रही हूं, मैं फास्टिंग रख रही हूं, ना ही तो सुसमाचार सुना रहे हैं। आप सामर्थ्य से बढ़ते हैं, आप यूज नहीं करते, इसीलिए सामर्थ्य आपकी बढ़ती नहीं। आपने चालीस रोजे रखे, फास्टिंग रखी, ओके बस ठीक है, जाओ उसमें सुसमाचार प्रचार करो, किसी को वचन सुनाओ, किसी की उन्नति करो, किसी भटकी भेड़ को वापस लेके आओ, प्रार्थना में लोगों को छुओ, प्रभु की आवाज को प्राप्त करो, भविष्यवाणी प्राप्त करो, किसी को दो। हालेलुया। पर आपको उस चीजों को प्राप्त करना है अपने जीवन में। लाइफ के दी दो तीन जो बड़े सीक्रेट है, इसे तो पकड़ के रख लेना। एक फास्टिंग, कि तुम जितना फास्टिंग करोगे उतना यूज होगे। साल में तुम कितने फास्टिंग रखते हो, कितने चालीस रखे, कितने इक्कीस रखे, कितने सात, कितना पूरा फुल डे नाइट, जितना तूने रखा तुम उतना यूज होगे। इसका मतलब तुम निर्भर करते हो तुम्हें कितना यूज होना है। इसलिए कि हम परमेश्वर ही के हैं जिसने कहा अंधकार में से ज्योति चमके, और वह हमारे हृदयों में चमका कि परमेश्वर की महिमा की पहचान की ज्योति यीशु मसीह के चेहरे से प्रकाशमान हो। इजी अगर शॉर्ट में बस समझाऊं तो आपके यीशु के चेहरे को देखना है, यीशु मसीह के चेहरे की ज्योति से प्रकाशमान हो। आपको जीसस से लव करना है, जीसस को चेहरे को लव करना है, प्रेम करना है आपको जीसस से। जिस दिन आपको जीसस को जफियां मार मार के ना किस कर करके ऐसे प्यार हो गया, उस दिन वरदान श्योर है, कोई रोक नहीं सकता।
जिस दिन वो वाला हो गया ना, तो एक दिन मैं क्रॉस था, क्रॉस पर जीसस की ऐसे था वो उसका स्टैचू, सिर्फ मैं इस फेथ के रूप में उसकी पूजा तक तो नहीं जब नया प्रभु में आया, पर मैं आराधना करते करते उस स्टैचू को, उस क्रॉस के ऊपर जीसस को देख रहा हूं और अचानक से देख देख के रोने लगा। देख तो उस तरह हूं और याद कर रहा हूं जीसस के साथ कितना कुछ हुआ, उस कीलों को महसूस करने के रोने लगा। आज ये लोगों के साथ दो तीन चार साल जब मसीह में पहले तब हो रहा था, पास्टर अगर ये आज हो जाए तेरे साथ तो देखना खुदा फिर से उपयोग करेगा बड़ी सामर्थ से। लोगों अगर आप, आप महसूस करते हैं उसे कि आपने कीलों को, प्रभु कीलों को देख के आप रो रहे हैं, कांटों को देख के रो रहे हैं, दाढ़ी को पहुंचे यानी को देख के रो रहे हैं, आप महसूस कर रहे हैं जीसस के साथ जो हुआ, जो उसने आपके लिए किया। आप उस लव को जीसस के साथ शेयर कर रहे हैं, आप संगति कर रहे हैं। लिखा जो प्रभु की संगति में रहता है एक आत्मा हो जाता है। बस एक आत्मा होना है हमें, इसके लिए फास्टिंगों में जाओ। एक आत्मा हमें होना है, संगति में रह के एक आत्मा होना है। जैसे मैरिड के बाद जो एक पवित्र रिश्ता है, पति पत्नी एक तन हो जाते हैं, एक तन हो जाते हैं, इसी तरह लिखा है प्रभु के साथ एक आत्मा हमें होना है। हमारा शरीर प्रभु के साथ एक आत्मा नहीं होता, प्राण नहीं होता, हमारी आत्मा प्रभु के साथ एक आत्मा होती है। तो इसीलिए हमें आत्मा से आराधना करनी, आराधना करने से प्रभु की हम आवाज को सुनते हैं, फिर आपकी आत्मा एक आत्मा हो जाती है, परिपूर्ण हो जाती है। तो आपको वो महसूस करना है। जब मान लो आज लहू का गीत गाएं, आप कहें चिथड़े हुड़े कोड़ों से, बाल सजे कांटों से, दाढ़ी नोची हाथ, आप सुर सुर लगाए हाथों से, समझ पा रहे हैं? आप गाते जा रहे पर आपको कुछ वो महसूस नहीं हो, आपकी स्पिरिट से नहीं निकल। जिस दिन यही सॉन्ग गाते वक्त रोना आ गया और आप सचमुच उसे महसूस कर रहे हैं आत्मा के द्वारा आपके साथ, ये होते हैं आत्मा के अनुभव कि मैंने क्रूस के साथ ये अनुभव प्राप्त किया, जब मैंने पहली बार पवित्र आत्मा पाया, मैंने, मेरा अनुभव ये था, एक दिन प्रभु मुझे ऐसे दर्शन दिए, एक दिन प्रभु ने ये मुझसे बात की, एक दिन प्रभु की उपस्थिति इतनी गहरी थी, मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं ऐसे भरने लगा, ऐसे उठने लगा, ऐसे रोने लगा। तो ये क्या है? पवित्र आत्मा के साथ ये मुझे प्रभु ने वचन बताया, मेरी ये प्रॉब्लम चल रही थी, आत्मा ने कहा बाइबल खोल, सेम वही वचन निकल आया। समझ पा रहे? ये होते हैं आपके पवित्र आत्मा के साथ नए अनुभव। तो आज से आपका ये विषय हो कि मुझे पवित्र आत्मा के नए अनुभव प्राप्त करने, वो नहीं कि तीन साल पहले, दो साल पहले, एक साल पहले पवित्र आत्मा के साथ मेरी कैसी मुलाकात हुई थी। क्या आप इसके लिए भूखे होएंगे? तो यीशु के चेहरे को देखें, उसके चेहरे से खुद प्रकाशमान हो जाएं। आपको पता है एक बाइबल में आठ दस ऐसे वचन है जिसमें यीशु की पिता के साथ एकता, के बारे में लिखा है। यीशु ने वहां पर किया, मैं जो कुछ भी करता हूं, मैं पिता में हूं, पिता मुझ में हूं, मैं उसके बिना कुछ नहीं करता। जो पिता मुझे कहता है मैं वही कह करता हूं। पिता मुझ में और मैं पिता में हूं। समझ रहे ना? ऐसे आठ दस वचन है जिसमें यीशु की पिता में एकता पाई जाती है, संगति पाई जाती है। समझ पाए? ऐसे पवित्र आत्मा और यीशु की संगति पाई जाती है। तो आपको भी उसी में एक होना है कि मैं पवित्र आत्मा की दीनगी के बिना कुछ नहीं करता, मैं टोटली पवित्र आत्मा पर निर्भर रहता हूं, मैं हर चीज के हर चीज के लिए उससे पूछ के करता हूं, मैं हर चीज के लिए इंतजार करता हूं पवित्र आत्मा का, मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता। जब भी मैं पवित्र आत्मा से दूर हूं तो मैं सब कुछ छोड़ के उसे पाने के लिए लग जाता हूं, मैं अपने समय वेस्ट नहीं करता। यह है पवित्र आत्मा के साथ आपकी अधीनगी जो होनी चाहिए, निर्भरता होनी चाहिए, संगति होनी चाहिए। हालेलुया। क्योंकि हम अपने नहीं परंतु मसीह यीशु के प्रचार करते हैं कि वह ही प्रभु है, और उसके विषय में ये कहते हैं कि यीशु के कारण तुम्हारे हम सेवक हैं। कहते हैं यीशु के कारण हम तुम्हारे सेवक हैं और हम अपना प्रीच नहीं करते। इसलिए जब आप अनॉइंटिंग वो आपको वरदान दे, आपको याद रखना, आपको अपना प्रीच नहीं, अपनी अपने तरीके से नहीं, अपनी कोशिशों से नहीं, आपको उसी पर निर्भर होके करना है। आपको अपना प्रीच नहीं करना कि आप कैसे, आप कैसे, ये कैसे, वो कैसे। आपको अधिक से अधिक जीसस को प्रीच करना है। आप भजन लिख रहे हैं, आपके भजन में जीसस का नाम जरूर आना चाहिए। आप सॉन्ग राइटर हैं, आपको उसकी जीसस का नाम आना चाहिए। आप प्रीच कर रहे हैं, आपको जीसस को महिमा देनी है। हालेलुया। आपको उसी पर निर्भर होना, उसी के बारे में कहता हम उसका प्रीच करते हैं, हम अपना प्रीच नहीं करते। धीरे धीरे एक व्यक्ति जब परमेश्वर से दूर होता है, वो अपना प्रीच अपने तरीके से, अपने तौर तरीके से, अपनी प्लानिंग से, आप जैसे इसे पढ़ेंगे पवित्र आत्मा खुद और आपसे बात करेगा। परंतु हमने लज्जा से गुप्त कामों को त्याग दिया है। तो जिन्होंने अनॉइंटिंग पाई, वरदानों को पाया, कहते परंतु हम लज्जा से गुप्त कामों को त्याग दिया, ना चतुराई से चलते हैं। कहते हम जीसस को प्रीच करते हैं, ना तो हम लज्जा के गुप्त कामों में हमने उसे त्याग दिया। ये है सेवक, वरदान पाने वाले। हमने लज्जा के गुप्त कामों को त्याग दिया, ना तो हम चतुराई से चलते हैं और ना परमेश्वर के वचन में मिलावट करते हैं, परंतु सत्य को प्रकट करते हैं। परमेश्वर के सामने हर एक मनुष्य के विवेक में अपनी भलाई बिठाते हैं। हालेलुया। हम भलाई करते हैं, कहते हैं मिलावट नहीं करते, हम चतुराई से नहीं, तरीकों से नहीं, प्लानिंगों से नहीं कि चतुराई से इस बंदे को जीत लेंगे, चतुराई से इस सेवकाई को बढ़ा रहे हैं, तरीकों से बढ़ा रहे हैं, प्लानिंगों से बढ़ा रहे हैं। कहते हैं हम नहीं, हम परमेश्वर का प्रीच कर रहे हैं, उसकी भलाई को दिखा रहे हैं और उसकी भलाई के बीच में होकर चल रहे हैं, उसकी भलाई करते हुए जा रहे हैं। हम जीसस का कहते हैं प्रीच करते हैं। आपके अंदर ये चरित्र होना चाहिए। हालेलुया, सेवा के लिए। इसलिए जब हम पर ऐसी दया हुई है कि हमें ये सेवा मिली है तो हम हियाब नहीं छोड़ते। इसलिए कहते हैं जब हम पर ऐसी दया हुई, दया से आपको सेवा मिलती है। इस दया से कहता है, इस ऐसी दया हुई कि हमें ये सेवा मिली तो हम हियाब नहीं छोड़ते। पढ़ेंगे आगे। अब ये वरदानों के बारे में, अब जितना मैंने चरित्र बोला, परमेश्वर के साथ रिलेशनशिप को बोला, जीसस के चेहरे को देखना बोला, उन चीजों को पार करके समर्पित जीवन हुआ, लालच ना करते हुए, मैं ना आते हुए, घमंड ना आते हुए, फिर आता है यहां पर वरदानों की बात। और प्रभावशाली कार्य कहता है कई प्रकार के हैं, परंतु परमेश्वर एक ही है जो सब में प्रभाव पैदा करता है। परमेश्वर का प्रभाव आप में आता है, आप गिफ्ट्स में बढ़ते हैं, किंतु सबके लाभ पहुंचने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है। तो जिस आत्मा के साथ आप संगति रखते हैं वही आत्मा फिर आपको प्रकाशन देने शुरू करता है, दूसरों के लाभ के लिए वरदानों का प्रकाशन देना शुरू करता है। जब आप आत्मा के साथ संगति रखते हैं दूसरों के लाभ के लिए वरदान, अपने आप को फेमस करने के लिए नहीं, दिखाने के लिए नहीं, आपको प्रभु की महिमा के लिए, रूहों को बचाने के लिए एक बोझ आए, तरस आए, लोगों के लिए भलाई का हृदय हो कि मैं लोगों के आंसुओं को पहुंचना चाहता हूं, लोगों के लिए जीना चाहता हूं, परमेश्वर मुझे वरदान दे, तो परमेश्वर उनके लिए ये प्रकाशन के रूप में देता है। पढ़ेंगे कौन से हैं? क्योंकि हर एक को आत्मा के द्वारा बुद्धि की बातें दी जाती है, दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ज्ञान की बातें दी जाती है, किसी को उसी आत्मा के द्वारा विश्वास, किसी को उसी आत्मा के द्वारा चंगा करने का वरदान दिया जाता है। देखो, बुद्धि, विश्वास, चंगा करने का वरदान, किसी को उसी आत्मा के साथ सामर्थ्य के काम करने की शक्ति, किसी को भविष्यवाणी करने की, किसी को आत्मा की परख, किसी को अनेक प्रकार की भाषा और किसी को भाषाओं का अर्थ। परंतु ये सब प्रभावशाली कार्य एक ही आत्मा कराता है। कौन कराता है? आत्मा। मतलब मनुष्य नहीं कर सकता। आत्मा से परिपूर्ण होना जरूरी है। गिफ्ट रहते हुए आत्मा से परिपूर्ण होना जरूरी है, क्योंकि आत्मा करवाता है। जिसे जो चाहता है बांट देता है। इसका मतलब आत्मा बांटता है। जब आप पर ले हैंड होता है, जब आपको कोई दर्शन आता है, वरदान कैसे लोगों में आए जिन लोगों ने पाए, किसी ने दर्शन आया, दर्शन में उन्होंने वरदानों को पाया, प्रभु ने कहा तू मेरा है। कोई रास्ते में चल रहा था, प्रभु ने उसे दर्शन दिया कि मैं, तू मेरे कामों के लिए चुना गया, तूने मेरी सेवा करनी है, आज से मैं तुझे उपयोग करूंगा। तो कईयों को दर्शन के रूप में वरदान आए। कई जब आत्मा से परिपूर्ण हुए, जब उनका आग का बपतिस्मा हुआ तो वो उसमें बने रहे, वो प्रभु के साथ भूखे और प्यासे बने रहे। आग के बपतिस्मे के बाद वो उसमें बने रहे। जैसे वो बने रहे, आत्मिक के प्रकाशन नए आते गए, तो परमेश्वर ने उन पर विश्वास किया और उन पर गिफ्ट उतारे। हालेलुया। आज मुझे फिर से वो बात परमेश्वर ने कही कि फिर से मैं बांटना चाहता हूं, फिर से मैं गिफ्ट्स को लोगों के बीच में, पास्टर्स के बीच में, सेवकाइयों के बीच में बांटना चाहता हूं, पर कौन इसके लिए मेरे सामने इस रीति से आया करेगा जो सीखा गया। इसी प्रकार तुम सब मिलकर मसीह की देह हो और अलग अलग उसके अंग हो। तुम सब मिलकर देह है मसीह की, अलग अलग हम उसके अंग है। इसी तरह सभी अंगों में कोई ना कोई गिफ्ट्स होने चाहिए सेवकाइयों में, कलीसियाओं में। और परमेश्वर की कलीसिया में अलग अलग व्यक्ति नियुक्त किए गए, प्रेरित, दूसरे भविष्यवक्ता। तो कलीसिया में लोग वरदान जब जाहिर होते किसी में तो वो नियुक्त किए जाते हैं। ओके, तू प्रेरित का काम करेगा, तू इस सेवकाई में सुसमाचार प्रचार का काम करेगा, तू बीमारों को चंगा करने का, तू छुटकारे का काम करेगा, तू सिखाया करेगा लोगों को जो सीखने के लिए आया करेंगे। समझ पा रहे हैं?
शिक्षक, सामर्थ्य के काम करने वाले, चंगा करने वाले, उपकार करने वाले, प्रबंध करने वाले और नाना प्रकार की भाषा बोलने वाले। क्या सब प्रेरित हैं? क्या सब भविष्यवक्ता हैं? क्या सब उपदेशक हैं? क्या सब सामर्थ्य के काम करने वाले हैं? क्या सब चंगा करने को वरदान मिला है सबको? क्या सब नाना प्रकार की भाषा बोलते हैं? क्या सब अनुवाद करते हैं? तुम बड़े से बड़े वरदान की धुन में रहो। तो क्या सब कहते हैं, क्या सब चंगा करते हैं? क्या सब भविष्यवाणी करते हैं? क्या सब प्रीच करते हैं? क्या सब टीच करते हैं? इसका मतलब ये नहीं उसने कहा कि तुम सब नहीं पा सकते। कहता है सब एक को अलग अलग कार्य ऐसे दिए जाते, किसी को कोई मिलता है, किसी को किसी को एक, किसी को अनेक, किसी को दो, किसी को चार, किसी को पांच। अगर सब एक ही वरदान में हो तो फिर बाकी काम कौन करेगा? प्रबंध का काम कौन करेगा? बाकी सुसमाचार का प्रचार कौन करेगा? इसलिए कहता है कि तू जिसको ये सुसमाचार का मिला है वो अगले वरदानों की धुन में रहे। इसका मतलब ये नहीं उसे दिए नहीं जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं कि सबको चंगा करने का वरदान मिला। लोगों को लगता है सबके लिए नहीं है, जिसको चंगा करने के वरदान के लिए चुना है उसी के लिए है। वो ये नहीं कह रहा है। क्या कहता है? सबको चंगा करने का वरदान मिला है, डिफरेंट डिफरेंट मिले, पर ये भी कहता है कि तुम बड़े से बड़े वरदान की धुन में रहो। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि कलीसिया का हर एक व्यक्ति, फिर से बात बोलूंगा, अगर तुम जैसे भूखे और प्यासे लोग वरदानों की इच्छा नहीं रखेंगे, जो वॉलंटियर में आ चुके हैं, जो सुसमाचार में आ चुके हैं, जो प्रार्थना योद्धा में आ चुके हैं, जो तीन तीन सभाओं में चर्च में आते हैं, उपवास प्रार्थना में शामिल होते हैं, इक्कीस इक्कीस चालीस चालीस उपवास रखते हैं, अगर तुम वरदानों के धुन में ना रहो तो क्या एक नया विश्वासी या ठंडा और गर्म जो होता है वो विश्वासी, या जिनका प्रेम ठंडा पड़ता है वो यूज होंगे? कौन यूज होगा खुदा के लिए? खुदा की आंखें तुझ पर है। हालेलुया। बस मैं आज ये कह के जाना चाहता हूं, तुम में से सबसे भी कोई कमजोर लग रहा है वो समझे कि मैं वरदानों के लिए चुना गया हूं। हालेलुया। कोई भी लगता है कि कोई बच्चा भी खड़ा हो जाए, मान लो तू खड़ा हो जाए, ओके, तो ये भी इच्छा रखे कि मैं वरदान मुझे चाहिए। समझ पा रहे हैं? ये भी इच्छा रखे कि मुझे वरदान चाहिए। ओके, आप खड़े हो जाएं। ये भी इच्छा रखे कि मुझे गिफ्ट चाहिए। अब तुम समझ गए तुम्हें इच्छा रखनी के नहीं समझ गए अब मैं क्या कहना चाहता हूं? क्योंकि परमेश्वर ने कैसे लोगों को चुना है? जो दिखने में सामर्थ्य उनको नहीं, जो निर्बल थे, जो टूट चुके थे, जो कोई गिफ्टेड नहीं थे, जो त्यागे हुए थे, ठुकराए हुए थे, तुच्छ समझा। कहते परमेश्वर ने उनको चुन लिया जो कुछ है भी नहीं। तो मैं जब प्रभु में आया मैं कुछ भी नहीं था, तब चुना खुदा ने। जो कुछ भी नहीं है, तुम तो कुछ कुछ होंगे, कोई डॉक्टर होगा, कोई वकील होगा, कोई पढ़ाई कर रहा होगा, कोई आईलेट्स कर रहा होगा, किसने इंग्लिश स्पीकिंग की, किसने कंप्यूटर आता होगा, किसी को कोई आता होगा। कहता है जो कुछ भी नहीं है खुदा ने उनको चुन लिया और ज्ञानवानों को लज्जित कर दिया। हालेलुया।
तो चाहे तुम में कुछ भी नहीं, तुम्हें इच्छा रखनी है, क्योंकि पता नहीं किस पर प्रभु कैसा आत्मा उतारे, क्योंकि परमेश्वर बहुत सी रूहें हैं जो बचाने वाली है और प्रचारकों की कमी है। उसने कहा पिता से विनती करो कि फसल काटने के लिए मजदूरों को भेज दे। हालेलुया। एक दिन मैं वहां किसी को गवाही दे रहा था, मैंने कहा एक दिन यहां पर मैं पशुओं के लिए फसल काटता था, आज मैं रूहों की फसल काटता हूं इसी ग्राउंड में। हालेलुया। हर चर्च में सेवा करने वाला वरदानों की धुन में रहे। हालेलुया। परमेश्वर ये चाहता है। यहां के अगर हम प्रेरितों की कलीसिया पढ़े, जितने वरदान गिनाए गए ना, प्रेरितों के काम पढ़ना, उनमें सब पाए जाते थे। किसी में ये, किसी में वो, किसी में ये, ऐसा पढ़ेंगे। अन्य भाषा का वरदान यहां यहां पाया गया प्रेरितों में, चंगाई का वरदान यहां जहां पाया गया इन प्रेरितों में, भविष्यवाणी का वरदान इतनी आयत में, इतनी आयत में, इतनी आयत में यहां जहां पाया गया, ऐसे वरदान पाए गए। तो वरदानों के बिना सुसमाचार अधूरा है। तो परमेश्वर चाहते हैं हम केवल पर्चियां ना बांटें, हम भविष्यवाणी और हीलिंग के वरदान के साथ पर्चियां बांटें। समझ पा रहे हैं? हम रोड हीलिंग करें, हम रोड हीलिंग करें, हम हाउस हीलिंग करें। लोगों को दुष्ट आत्मा सता रही है, आप उसके घर में गड़े, वो जाहिर होगी। वो सोचते इतने बाबों के पास गए, ये इसका हल नहीं हुआ, आपने कर दिया। बाबों को पीट के आ गई या आपके सामने चुप हो गई, शांत हो गई और निकल गई। समझ रहे हैं? ऐसे जीतना है रूहों को, फसल तैयार है। यहां पर पतरस के अंदर गिफ्ट देखे। पतरस ने हनन्याह से कहा, शैतान ने तेरे मन में यह बात क्यों डाली कि तू पवित्र आत्मा से झूठ बोले और भूमि के दाम में से कुछ रख छोड़े। जब हनन्याह और सफीरा हस्बैंड वाइफ ने, वहां पर क्या होता था, प्रेरित जमीन को बेचते थे। इतना बोने वाली कलीसिया थी कि अपनी जमीनों को, चीजों को बेच के प्रेरितों के कदमों में कलीसिया में रख देते थे। चलो जी, सबका खाना, भोजन, इंतजाम, मीटिंग, प्रार्थना सभा के सब इंतजाम होया करे। एक हस्बैंड वाइफ ने जमीन बेची, चलो कोई बात नहीं, ऐसा करते कुछ पैसा रख लेते हैं। पतरस को कहेंगे पचास हजार में बेची है, हम बेच देंगे अस्सी हजार में, तीस हजार हमारा घर चलेगा, बच्चे हैं, ये है, वो है। पतरस को क्या पता, उन्होंने ये नहीं समझा पतरस होली स्पिरिट से चलता है, पवित्र आत्मा परमेश्वर का आत्मा उस पर है। इसी तरह कई लोग परमेश्वर के दास को हल्के में लेते हैं, पास्टर को हल्के में लेते हैं, झूठ बोलने में मिनट लगाते हैं। उनको कोई नहीं पता खुदा का आत्मा, आप खुदा के दास से नहीं, आप खुदा से झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि खुदा का आत्मा उनमें है। वो परख भी लेते हैं, वो जान भी लेते हैं। तो शैतान ने मन में तेरे बात क्यों डाली? इसने इसने बुद्धि और समझ की आत्मा से, इसने आत्मा की परख के वरदान से पतरस ने ये जान लिया। तो मैं आपको कई एक हीलिंग जब उन गिफ्ट की नहीं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप गिफ्ट्स आपको समझना है। पतरस ने परख लिया कि शैतान ने इसके मन में ये बात डाली। कहते तो पतरस को बड़ा पता था, किसी ने चुगली थोड़ो की थी। जब आए है ना पूछना, अस्सी में बेची पचास में बेचना, पतरस को चुगली नहीं मारी थी किसी ने, फिर नहीं पूछा, आत्मा में परख लिया था उस व्यक्ति को।
भविष्यवाणी नहीं कि आने वाले समय ये होने वाला, आत्मा को परख लिया। ऐसे आप बहुत सारे धोखे खाते हैं शैतान के द्वारा, मनुष्यों के द्वारा, आप आत्मा को नहीं परख पाते। आपको परख का वरदान चाहिए। पवित्र आत्मा से कहना, तूने पवित्र आत्मा से झूठ बोला और भूमि के दाम को तूने रख छोड़ा है। जब तक वह तेरे पास थी क्या वह तेरी ना थी? जब तू जब बिक गई तो वह क्या तेरे वश में ना थी? तो तूने ये बात अपने मन में क्यों विचारी? तू मनुष्यों से नहीं, तू परमेश्वर से झूठ बोला है। ये देखो, वो कहता तू मनुष्यों से नहीं परमेश्वर से झूठ बोला, क्योंकि पवित्र आत्मा के द्वारा पतरस था। ये बातें सुनते ही हनन्याह गिर पड़ा और प्राण छोड़ दिया और सब सुनने वालों पर बड़ा बहस हुआ। उसी घड़ी वो मर गया, गिरा, प्राण छोड़ दिया, मर गया, क्योंकि उसने पवित्र आत्मा के खिलाफ बोला, उसने झूठ बोला। परमेश्वर का कितना डर रख के चलना है। भयानक काम थे प्रेरितों की कलीसिया में, इतना सीरियसपन था, और आज लोग हल्के में चल रहे हैं। हालेलुया। पतरस ने कहा, ये बात क्या है? तुम दोनों ने प्रभु की आत्मा की परीक्षा की। वहां पर आत्मा को झूठ बोला, यहां उसकी पत्नी भी आई, कहता तुमने दोनों ने मिलकर आत्मा की परीक्षा की, तूने ये पता नहीं तूने तुम किसके पास आए, परमेश्वर के आत्मा को तूने झूठ बोल रहे। तेरे पति के गाड़ने के दूर ही पर खड़े हैं और तुझे भी बाहर ले जाएंगे। बहुत से पास्टर झूठ बोलते हैं, अपने मेंटर से झूठ बोलना चाहते हैं, उन्हें ये नहीं पता, वो आत्मा को परख लेते हैं, उनको सब आपकी लाइफ पता होती कई बार, और वो झूठ बोलते हैं। अपनी लाइफ में अपनी गलतियों को छुपाने से छिप के चलना चाहते हैं, कभी ग्रोथ नहीं होगी। तुम बहुत से संकटों को ले लोगे, बहुत से आत्मा के सामने झूठ बोल के तुम अपनी लाइफ में बहुत से रुकावटें ले लोगे। इसलिए साफ सुथरी सेवा करो। अगर लॉन्ग जाना है, लंबा चलना है, ब्लेस मिनिस्ट्री को लेना है, साफ सुथरी चलो, चलाकियां तरीके समझ पा रहे हैं, ऐसा नहीं करना। पहली जो सेवकाई मैंने आपको बताई, इस रीति से चलना है। वह तुरंत उसके पांव पर गिर पड़ी और प्राण छोड़ दिया, और जवान ने भीतर आकर उसको मरा पाया। वह बाहर ले जाकर उसे पति के साथ गाड़ दिया। दोनों की डेथ हुई क्योंकि उन्होंने आत्मा के साथ ऐसा चला। ओके, कहता यदि मैं मनुष्य और स्वर्गदूतों की बोलियां बोलूं और प्रेम न रखूं तो ठनठनाती हुई पीतल और झंझनाती हुई जांच हूं। यदि मैं भविष्यवाणी कर सकूं और सब भेदों और सब प्रकार के ज्ञान को समझ सकूं और मुझे यहां तक कि विश्वास हो कि मैं पहाड़ों को हटा दूंगा और प्रेम ना रखूं तो मैं कुछ भी नहीं हूं। प्रेम धीरजवंत है, कृपालु है, डाह नहीं करता, अपनी बड़ाई नहीं करता, फूलता नहीं, अनरीति नहीं चलता, अपनी भलाई नहीं चाहता, झुंझलाता नहीं, बुरा नहीं मानता। ये गिफ्ट है सारे। कुकर्म में आनंदित नहीं होता परंतु सत्य से आनंदित होता है। ये है चरित्र गिफ्ट वाले लोगों का। सब बातें सह लेता है, सब बातों की प्रतीत करता है, सब बातों की आशा रखता है, सब बातों में धीरज धरता है। प्रेम कभी टलता नहीं, भविष्यवाणियां टल जाएंगी, समाप्त हो जाएंगी, भाषाएं जाती रहेंगी, ज्ञान मिट जाएंगे, पर प्रेम नहीं टलेगा। पर विश्वास, आशा, प्रेम, इन तीनों में स्थायी कौन है? प्रेम सबसे बड़ा है। मैं आपको यह बताना चाहता हूं, जब वरदानों के बारे में वो बात कर रहा था, उसके बाद उसने बताया कि प्रेम इन सबसे उत्तम है। क्योंकि कई वक्त आप में वरदान रह सकते हैं पर आप कठोर हो सकते हैं, आप शारीरिक हो सकते हैं, आप अपनी लालसाओं को पूरा करने लग जा सकते हैं, आप अपने स्वार्थी हो सकते हैं, अपने मजों में जा सकते हैं, वरदानों के द्वारा अपने को फेमस करने में, अपने घमंड में, अपने लालच में, अपने तरीकों में चले जा सकते हैं। इसलिए वो कहता है, कहता अगर तुम प्रेम में नहीं हो तो तेरा सब कुछ व्यर्थ है।
जब वरदानों की बात की थी उसने कहा तुम में प्रेम होना चाहिए, अगर तुम में प्रेम है तुम में सब वरदान आ जाएंगे। तो कैसा प्रेम? जहां बताया कि फूलता नहीं, बुरा नहीं मानता, इसमें चलना। अगर तुम इन्हें इस वचन को लागू करोगे अपने जीवन में, ये आत्मा के फलों के साथ जोड़ना, प्रेम के फल की गहराई है जी। आत्मा के फलों को तो मनन करो ही, और गिफ्ट में बढ़ना है, फलों में चलो, दो तीन महीने चलो, परमेश्वर बिलीव करेगा और तुझे गिफ्ट देगा। प्रेम के गिफ्ट में चलो। तो कहता अगर तुम्हें प्रेम नहीं है तो इस तरह कई लोग गिफ्टेड, ये वो बता रहा है जो गिफ्टेड लोग प्रभु से फिर जाते हैं तो गिफ्ट तो यूज होते रहते हैं, पर उनके अंदर ये प्रेम खत्म हो जाता है, चरित्र। यहां यहां पर एक व्यक्ति ऐसा ही था। इस प्रकार मैं अपने से पहले सब यरूशलेम वासियों से अधिक महान, कहता वो ब्लेस्ड है, आशीषित था, सबसे महान था, धन में, पैसे में, महानता में, तो भी मेरी बुद्धि ठिकाने रही। वो आशीषों में बढ़ गया। सुलेमान को देखे वो आशीषों में बढ़ गया, ब्लेसिंग में बढ़ गया, हर चीजों में वो बढ़ गया, उसके अंदर सारी चीजें रही, पर वो उस सारे लड़कियों के साथ वो अपने स्वार्थ पूरा कर रहा है, पैसे के साथ स्वार्थ, एक सुखी जीव जी रहा है, एक सुख विलास का जीवन जी रहा है, सब प्रकार के लिखे कौन कौन से पाप, कौन कौन सी चीजें गिरने का कारण बनी उसकी, पर बुद्धि उसमें फिर भी रही, समझ गिफ्ट के द्वारा वो फिर भी बढ़ता रहा। क्यों? क्योंकि वो ज्ञान उसने सीख लिया था, वो बुद्धि उसने सीख ली थी, उसके अंदर जा चुका था वो गिफ्ट। हालेलुया। इसलिए याद रखना, परमेश्वर कहता मैं गिफ्ट तो दे सकता हूं, पर तुझे वफादार रहने का वायदा करना होगा। अगर तुम वफादारी साबित कर दो कि मेरे प्रेम में रहोगे, मेरे फलों में रहोगे, तो मैं तुझे गिफ्टेड बनाऊंगा। हालेलुया। अभिषेक करूंगा गिफ्टों के साथ।